हेलो गाइज वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल यूनिपिक आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मिक्स्चर के बारे में तो यह मिक्स्चर होते क्या हैं तो आईए एक बार डेफिनिशन को पढ़ लेते हैं mixtures are formed by just mixing two or more pure substances components such that each components retain its own physical identity तो मतलब क्या है की mixture होते क्या है mixture वो बनते तब है जब हम two जो या दो से ज्यादा pure substances को क्या कर देते हैं mix कर देते हैं जो या दो या दो से ज़ादा components को mикс कर देते हैं म commen WHAT करने के बाद उसकी कैमिकल composition या sorry chemical identity है वो change ना हो तो उसी को mixture बोलेंगे chemical identity भी same होनी चाहिए उसी को mixture बोलेंगे ठीक है तो I hope आपको यह mixture topic समझ आ गया होगा और मैं आपको बता दूँ हम अगली आने वाली videos में homogeneous mixture के बारे में discuss करेंगे और heterogeneous mixture के बारे में तो mixture दोता है क्यों होते हैं homogeneous mixture एक होता है heterogeneous mixture तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए मेरे वीडियो को और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए थेंक्यू फॉर वाच्छंग एट